विचारों का केंद्र बिंदु क्यों? जीवन एक विकट समस्या है, इसमें ना जाने कितने उतार चढ़ाव आते हैं और स्मृति में विलीन हो जाते हैं इन में से कुछी विचार थोड़ी समय के लिए हमारी स्मृति में रह पाते हैं पर उन पर भी हम सरसरी नजर भर डाल लेते हैं, गहराई से नहीं सोच पाते अनिता, जीवन सबसे अधिक अधियन का विशय एवं ग्यान का भंडार है जीवन की प्रत्येक घटनाओं की पीछे कारेकारन परंपरा का अद्भुत रह से छिपा है विचार करने पर छोटी से छोटी साधारन घटना जीवन का काया पलट कर देती है और विचार नहीं करने पर बड़ी से बड़ी घटनाओं का भी कोई असर नहीं हो पाता कथाओं में हम प्राया पढ़ते हैं कि अमुक व्यक्ति को बादलों की रंग देखकर वैराग्य हो गया अमुक को रोगी, दीन, वृद इवं वृतक को देखकर संसार से उदासीनता हो गई पर हम इनको रात दिन देखते हैं फिर भी हम पर इनका असर नहीं होता आखिर ऐसा क्यों इस पर विचार करना आवश्यक है एक घोर पापी किसी महात्मा के एक उपदेश वाकिसे सजग हो उठा पर हमने उनके वाकियों को अनेक बार पढ़ा और मनन किया फिर भी कोई परिवर्दन नहीं हुआ एक ही बात एक को भोग की ओर आकरशित करने वाली होती है और दूसरे को त्याग की ओर इससे स्पष्ट है कि वो शक्ती घटनाओं में नहीं हमारे विचारों में ही है विचारों से ही मनिश्य बनता है और उन्ही से बिगडता भी है अतह जीवन की हर एक समस्या हर एक घटना पर चाहे वो कितनी ही तुछ और साधारन क्यों न जान पड़े मनन करना आवश्यक है उसका महत्व समझना आवश्यक है प्रत्येक कारे के कारण पर विचार किया जाए कि ऐसा हुआ तो क्यों हुआ और ऐसा नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ अमक मनुश्य कार कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता उसमें और मुझें किन किन बातों का क्या अंतर है मेरी और उसकी कार्य प्रणाली में कहां सामन जैसे है कहां विशमता है मेरी तुर्टी कहां है मैं कैसे वैसा कर सकता हूँ या बन सकता हूँ मैंने अमुक समय में वो कार्य किया तो क्यों किया मुझे अमुक विचार आया तो क्यों आया और अमुक कारिय या विचार नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ इस प्रकार क्यों की विचारधारा को आगे बढ़ाते जाने पर नया प्रकाश मिलता जाएगा नई समस्याओं के नई हल मिलेंगे और नई हलों के लिए नई समस्याएं क्यों एवं कैसे विचारों की विकास का मूल मंत्र है उसे अपना कर आप लाव उठाईए विचारक बनिए अखंड जियोती अप्रेल 1949 प्रेश्ट बारा अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रिशी चिंतन को सब्सक्राइब भी कर लें साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलती रहें धन्यवाद